सपने और लक्ष्य में एक ही अंतर है, सपने के लिए बिना मेहनत की नींद चाहिए और लक्ष्य के लिए बिना नींद की मेहनत। तो एनर्जी बूस्टर आपका अपना channel quiz of the day with AJ में आपका स्वागत है। और आज के वीडियो में मैं लेकर के आया हूं आपके लिए बिहार से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर, और इसमें मैं टोटल 100 क्वेश्चन को कवर करूंगा जो कि वन लाइनर है। तो इस वीडियो के साथ आप बने रहिए, बिना स्किप किए हुए वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि चाहे आप bpsc का एग्जाम देंगे या bihar SI का एग्जाम देंगे या bpscteacher का एग्जाम देंगे या फिर biharssc का एग्जाम देंगे, तो ये सारे एग्जाम के लिए आपके लिए ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। इसके अलावे आप बिहार सरकार का कोई भी एग्जाम देंगे जिसमें बिहार से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाएगा तो हमारा वीडियो उसमें आपको काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। तो बिना स्किप किए हुए वीडियो को पूरा देखें। तो बिना समय गवाते हुए चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा पहला क्वेश्चन ये देखिए, जैसा कि आप लोग थंबनेल पे देख करके आए हैं कि इस वीडियो में मैं बिहार से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर को कवर करने वाला हूं, ठीक है। और मैं इस वीडियो में आपको पहले ही बता चुका हूं कि टोटल 100 क्वेश्चन मैं बताऊंगा, तो आप बने रहिए पूरा वीडियो के साथ। चलते हैं पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, बिहार राज्य की स्थापना कब हुई? ठीक है, तो थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं जिससे कि आपको ज़्यादा बेटर होगा। तो पहला क्वेश्चन है, बिहार राज्य की स्थापना कब हुई? आपको तो इसका आंसर है 22 मार्च 1912 ईस्वी को। बिहार की स्थापना कब हुई? 22 मार्च 1912 ईस्वी को। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार राज्य की राजधानी क्या है? तो आपको अच्छे से पता है, इसकी राजधानी पटना है। इसमें कभी-कभी आपको ऐसा महसूस होगा ये तो छोटा बात है, इस, ये तो मैं जानता ही हूं, लेकिन मेरा प्रयास इसमें आपको बिहार से रिलेटेड हर जानकारी को बताना है। तो इसमें आपको जीरो लेवल का भी क्वेश्चन आएगा और हीरो लेवल का भी क्वेश्चन आएगा, तो वीडियो को पूरा देखें। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार राज्य में कुल कितने जिले हैं? बिहार राज्य में कुल कितने जिले हैं? तो बिहार राज्य में कुल 38 जिले हैं। कितने जिले हैं बिहार राज्य में? कुल 38 जिले हैं। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार राज्य का क्षेत्रफल कितना है? तो बिहार राज्य का जो क्षेत्रफल है वो चौ-, चौरानवे हजार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। ठीक है, ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार राज्य की जनसंख्या लगभग कितनी है? तो अभी बिहार राज्य की जो जनसंख्या है वो है दस करोड़ अड़तीस लाख चार हजार छः सौ सैंतीस। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार राज्य की पुरुष जनसंख्या कितनी है? बिहार राज्य की पुरुष जनसंख्या कितनी है? तो वो है पाँच करोड़ इकतालीस लाख पचासी हजार तीन सौ सैंतालीस। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चूंकि 100 क्वेश्चन को बताना है इसलिए थोड़ा मैं फास्ट चल रहा हूं। अगला क्वेश्चन है, बिहार राज्य की महिला की जनसंख्या कितनी है? तो वह है चार करोड़ छियानवे लाख उन्नीस हजार दो सौ नब्बे। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार राज्य से उड़ीसा को कब अलग किया गया? ये एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आपको बता देना चाहता हूं कि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बिहार राज्य से उड़ीसा को कब अलग किया गया? तो इसका जो राइट आंसर है वो है 1935 में। और आप अगर नोट करेंगे तो इसमें आप भी भी आई लिख लीजिए, जरूरत हो तो इसमें आप 3 स्टार भी लगा दीजिए, ठीक है। ये एग्जाम आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार राज्य का ऐतिहासिक नाम क्या था? बिहार राज्य का ऐतिहासिक नाम क्या था? तो इसका आंसर है मगध। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार राज्य की राजधानी पटना का ऐतिहासिक नाम क्या था? तो आंसर है पाटलिपुत्र। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार राज्य की राजकीय पशु कौन सा है? तो आंसर है बैल। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार राज्य का राजकीय पक्षी कौन सा है? आंसर है गौरैया। आंसर क्या है? गौरैया। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार राज्य का राजकीय पुष्प कौन सा है? तो बिहार राज्य का राजकीय पुष्प कौन सा है? आंसर है गेंदा। गेंदा का फूल आप लोग देखे होंगे, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार राज्य का राजकीय वृक्ष कौन सा है? बिहार राज्य का राजकीय वृक्ष कौन सा है? पीपल। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? बिहार का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है पटना।
चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार की जनसंख्या घनत्व लगभग कितनी है? तो बिहार का जो जनसंख्या घनत्व है वह है 1102 वर्ग किलोमीटर। कितना है? 1102 वर्ग किलोमीटर। यह भी एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार की साक्षरता दर कितना प्रतिशत है? तो वो है 63.82 प्रतिशत। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार की पुरुष साक्षरता दर कितना प्रतिशत है? 18 नंबर क्वेश्चन पे आ गए। बिहार की पुरुष साक्षरता दर कितना प्रतिशत है? तो 73.3% है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार की महिला साक्षरता दर कितना है? तो बिहार का महिला साक्षरता दर वो है 53.33। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार का लिंगानुपात कितना है? बिहार का लिंगानुपात कितना है? तो 918। ठीक है, मतलब 1000 बॉयज पे 918 गर्ल्स। ओके, लिंगानुपात कितना है? 918। अगला क्वेश्चन है, बिहार में हिंदू जाति के लोग कितने प्रतिशत रहते हैं? तो बिहार में 83.2% हिंदू लोग रहते हैं। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बिहार में मुस्लिम जाति के कितने प्रतिशत लोग रहते हैं? तो वह है 16.5%। ठीक है, और है बिहार में कौन-कौन सी भाषाएं बोली जाती है? तो हिंदी, उर्दू, मैथिली, भोजपुरी, मगधी, अंगिका, ये सारा लैंग्वेज बिहार में बोला जाता है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अब है बिहार की लोकसभा सीटें कितनी है? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में भी आप भी भी आई लगा लीजिए। ठीक है, बिहार में लोकसभा सीटें कितनी है? तो वो है 40। बिहार में लोकसभा सीट कितनी है? 40। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार की विधानसभा सीटें कितनी है? ये भी important question है। बिहार में विधानसभा सीट कितनी है? 243। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार की राज्यसभा सीटें कितनी है? बिहार की राज्यसभा सीटें कितनी है? 16। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार की जनसंख्या दृष्टि से भारत के कौन से नंबर पर है? मतलब पूरा भारत में बिहार का जनसंख्या की दृष्टि से बिहार कितने नंबर पे है पूरे भारत में? तो वह है तीसरे नंबर पे। ओके, अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में विधान परिषद में कुल कितने सीटें हैं? वर्तमान में विधान परिषद में कुल कितने सीटें हैं? तो विधान परिषद में टोटल 75 सीटें हैं। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, पटना विश्वविद्यालय की स्थापना कब की गई? पटना विश्वविद्यालय की स्थापना कब की गई? तो इसका राइट आंसर है 1917 ईस्वी में। पटना विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई? 1917 ईस्वी में। ठीक है, आप अगर वीडियो नहीं भी देखोगे, ईयरफोन लगा के बस सुनते रहोगे, आपको याद करवा दूंगा मैं। ठीक है, पटना के विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई? 1917 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, बिहार राज्य से झारखंड को कब अलग किया गया? बिहार को झारखंड से कब अलग किया गया? तो वो 2000 ईस्वी में किया गया। ये भी important question है। बिहार को झारखंड से कब अलग किया गया? 2000 ईस्वी में। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, बिहार राज्य का विभाजन कब हुआ? बिहार राज्य का विभाजन कब हुआ? तो 15 नवंबर 2000 को झारखंड को जो अलग किया गया। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार का शहरी क्षेत्रफल कितने वर्ग किलोमीटर तक फैला हुआ है? तो दस सौ पंचानवे पॉइंट उनचास वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है शहरी क्षेत्र। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन में की तरफ। बिहार का ग्रामीण क्षेत्रफल, अब आप यहाँ पे देख रहे हैं कि ग्रामीण क्षेत्र ज़्यादा है बिहार में। ग्रामीण क्षेत्रफल कितने वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है? तो वो है बिरानवे हजार दो सौ संतावन पॉइंट पाँच किलोमीटर। देख रहे हैं? ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार के गांवों की संख्या कितनी है? बिहार में गांवों की संख्या कितनी है? तो चौवालीस हजार आठ सौ चौहत्तर गांव बिहार में है। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, किस प्राचीन विश्वविद्यालय का संबंध बिहार से रहा है? तो आप लोग जानते हैं नालंदा विश्वविद्यालय, आप लोग किताब में भी पढ़े होंगे। नालंदा विश्वविद्यालय का संबंध जो है बिहार से है। ठीक है, उसके बाद है, पटना विश्वविद्यालय की स्थापना कब की गई थी? पटना विश्वविद्यालय की स्थापना कब की गई थी? तो 1917 ईस्वी में। पटना विश्वविद्यालय की स्थापना की कब की गई थी? 1917 ईस्वी में। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है कि बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह थे। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बिहार विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो बिहार विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष दीप नारायण सिंह जी थे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, बिहार विधान परिषद के प्रथम सभापति कौन थे? बिहार विधान परिषद के प्रथम सभापति कौन थे? राजीव रंजन प्रसाद। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार के किस व्यक्ति को सर्वप्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? बिहार के किस व्यक्ति को सर्वप्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? शानदार क्वेश्चन। तो इसका जो राइट आंसर है वह है रामधारी सिंह दिनकर जी। ठीक है, बहुत प्रसिद्ध लेखक थे। उसके बाद है, बिहार के प्रथम न्यायाधीश कौन थे? बिहार के प्रथम न्यायाधीश कौन थे? डॉक्टर ये क्या सॉरी सर एडवर्ड देश चैम्पस चमियार, ये बिहार के प्रथम न्यायाधीश थे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, बिहार के प्रथम राज्यपाल कौन थे? तो बिहार के प्रथम राज्यपाल कौन थे? जयराम दास दौलत राम। ठीक है, जयराम दास दौलत राम। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बिहार की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? बिहार की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? श्रीमती राबड़ी देवी। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार के प्रथम मुस्लिम मुख्यमंत्री कौन थे? बिहार के प्रथम मुस्लिम मुख्यमंत्री कौन थे? अब्दुल गफूर। राइट आंसर क्या है? अब्दुल गफूर। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार के प्रथम हरिजन मुख्यमंत्री कौन थे? बिहार के प्रथम हरिजन मुख्यमंत्री कौन थे? तो भील पासवान शास्त्री। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। वन लाइनर है, ज्यादा समय नहीं लग रहा है, कम समय में आपको ज्यादा क्वेश्चन हो जाएगा। इसमें 100 क्वेश्चन मैं बताने वाला हूं, अभी मैं 46 पे आ गया हूं। अगला क्वेश्चन है, बिहार के किस वर्ष प्रथम चीनी मिल लगाई गई थी? बिहार में किस वर्ष प्रथम चीनी मिल लगाई गई थी? आपको आंसर है 1904। इसका राइट आंसर क्या है? 1904। चलता हूं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार के प्रथम व्यक्ति जिन्होंने अशोक चक्र प्राप्त किया, तो रणधीर वर्मा। सबसे पहले रणधीर वर्मा को अशोक चक्र मिला। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, पहली चीनी मिल बिहार के किस स्थान पे लगाया गया था? पहली चीनी मिल बिहार के किस स्थान पे लगाया गया था? तो मंढोरा में। पहली चीनी मिल कहाँ लगाया गया था? मंढोरा में। अगला क्वेश्चन है, बिहार का प्रथम तेल शोधक कारखाना कौन सा है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है बरौनी रिफाइनरी। बरौली नहीं लिखा है, ये बरौनी लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है? बरौनी। ठीक है, बरौनी रिफाइनरी। ठीक है, ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार का प्रथम विज्ञान केंद्र कहाँ है? बिहार का प्रथम विज्ञान केंद्र कहाँ है? श्री कृष्ण विज्ञान केंद्र, जो कि पटना में है। अगला क्वेश्चन है, बिहार का प्रथम स्टेडियम कौन सा है? बिहार का प्रथम स्टेडियम कौन सा है? मोइनुल हक स्टेडियम, जो कि पटना में है। अगला क्वेश्चन है, बिहार का प्रथम नृत्य भवन कौन सा है? बिहार का प्रथम नृत्य भवन कौन सा है? तो भारतीय कला मंदिर पटना। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार का महापर्व कब मनाया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है छठ पर्व। ये महापर्व, बिहार का महापर्व, देश विदेश में कहीं भी लोग रहते हैं छठ में अपने घर जरूर आ जाते हैं, क्योंकि छठ से लोगों का इमोशंस जुड़ा हुआ होता है। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बिहार के किस व्यक्ति को भारत का राष्ट्रकवि कहा जाता है? बिहार के किस व्यक्ति को भारत का राष्ट्रकवि कहा जाता है? तो रामधारी सिंह दिनकर जी। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बिहार में किस वर्ष स्वराज दल का गठन हुआ था? बिहार में किस वर्ष स्वराज दल का गठन हुआ था? तो स्वराज दल का गठन 1923 ईस्वी में हुआ। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, नमक सत्याग्रह का आरंभ कब हुआ था? बिहार में हुआ था नमक सत्याग्रह, कब हुआ था? तो 15 अप्रैल 1930 ईस्वी को। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बिहार में 1919 में खिलाफत आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? 1919 में ये क्वेश्चन यहाँ से और है कि खिलाफत आंदोलन कब हुआ, तो 1919 में इसका लीडरशिप कौन कर रहे थे? 1919 में खिलाफत आंदोलन का नेतृत्व किस व्यक्ति ने किया था? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा स्वामी विघ्नानंद, विघानंद। ओके, तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। स्वामी विघानंद के नेतृत्व बिहार में कौन सा आंदोलन हुआ था? तो किसान आंदोलन भी हुआ था। ठीक है, अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस वर्ष बिहार में असहयोग आंदोलन प्रारंभ हुआ था? बिहार में किस वर्ष असहयोग आंदोलन आंदोलन प्रारंभ हुआ था? तो 1920 ईस्वी में। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बिहार में बहावी आंदोलन किस वर्ष शुरू हुआ था? बिहार में बहावी आंदोलन 1828 ईस्वी में हुआ था। बिहार में बहावी आंदोलन कब हुआ था? 1828 ईस्वी में। बहावी आंदोलन कब हुआ था? 1828 ईस्वी में। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार की लंबी बाई के नाम से किस महिला को जाना जाता है? बिहार के लंबी बाई के नाम से किस महिला को जाना जाता है? रामस्वरूप देवी। बिहार की लंबी बाई के नाम से किस महिला को जाना जाता है? रामस्वरूप देवी। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, साक्षरता क्रम में बिहार का भारत में कौन सा स्थान है? साक्षरता क्रम में बिहार का भारत में कौन सा स्थान है? आंसर पैंतीसवां।
अगला क्वेश्चन है, सबसे कम साक्षरता वाला जिला कौन सा है? तो बिहार में सबसे कम साक्षरता वाला जिला वो है पूर्णिया। सबसे कम साक्षरता वाला जिला कौन सा है? पूर्णिया। ओके, उसके बाद है अगला क्वेश्चन, बिहार के महावि-, बिहार में महाविद्यालयों की संख्या कितनी है? तो बिहार में महाविद्यालयों की संख्या है 815। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बिहार के पटना उच्च न्यायालय की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो बिहार में जो पटना उच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी वह 1916 ईस्वी में की गई थी। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। जैन और बौद्ध धर्म का उद्गम स्थल कहाँ पे हुआ था? तो इसका जो राइट आंसर है वो है बिहार। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार की सबसे ऊंची पहाड़ी सोमेश्वर की ऊंचाई कितनी है? बिहार की सबसे ऊंची पहाड़ी सोमेश्वर की ऊंचाई कितनी है? तो 880 मीटर है। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार के किस स्थान में गुरु पर्व का आयोजन किया जाता है? गुरु पर्व का आयोजन कहाँ किया जाता है? तो किया जाता है पटना में। बिहार के किस स्थान पर गुरु पर्व का आयोजन किया जाता है? तो आंसर है पटना। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार में देव मंदिर कहाँ पे स्थित है? बिहार में देव मंदिर कहाँ पे स्थित है? औरंगाबाद में। बिहार में देव मंदिर कहाँ पे है? औरंगाबाद में। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, बिहार का प्रथम अंग्रेजी दैनिक समाचार पत्र कौन सा था? बिहार का प्रथम अंग्रेजी दैनिक समाचार पत्र कौन सा था? Bihar Herald. ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार में सर्वप्रथम हिंदी दैनिक समाचार पत्र कौन सा था? हिंदी न्यूज़पेपर सबसे पहले कौन सा था? तो वो है, वो था सर्वहितैषी। ठीक है, अभी भले ही हिंदुस्तान दैनिक जागरण, प्रभात खबर, ये सब दैनिक भास्कर सब चल रहा है, लेकिन सबसे पहला जो था वह था सर्वहितैषी। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बिहार में सिंचाई का मुख्य साधन क्या है? नहरें। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन के तरफ। बिहार में यातायात के प्रमुख साधन कौन से हैं? सड़क मार्ग, रेल मार्ग, वायु मार्ग, जल मार्ग इत्यादि। ठीक है, उसके बाद है बिहार में औसत वर्षा कितनी होती है? बिहार में औसत वर्षा कितनी होती है? तो 1250 एम एम। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार में राष्ट्रीय राजमार्गों की संख्या कितनी है? बिहार में राष्ट्रीय राजमार्गों की संख्या कितनी है? तो दो। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
अगला क्वेश्चन है, बिहार में राष्ट्रीय राजमार्गों की कुल लंबाई कितनी है? बिहार में राष्ट्रीय राजमार्गों की कुल लंबाई कितनी है? तो 392 किलोमीटर। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार में कौन-कौन से राष्ट्रीय पार्क है? वाल्मीकि नेशनल पार्क और वाल्मीकि नगर। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बिहार की जलवायु कौन सी है? तो बिहार की जलवायु जो है वो मानसूनी है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बिहार का सबसे गर्म जिला कौन सा है? बिहार का सबसे गर्म जिला कौन सा है? आंसर है गया। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बिहार में औसत वर्षा कितनी होती है? बिहार में औसत वर्षा कितनी होती है? तो 112 सेंटीमीटर। बिहार में औसत वर्षा कितनी होती है? 112 किलोमीटर। अगला क्वेश्चन है, सर्वाधिक वर्षा वाला जिला कौन सा है? सर्वाधिक वर्षा वाला जिला कौन सा है? औरंगाबाद। ठीक है, सबसे ज्यादा वर्षा औरंगाबाद में होता है। उसके बाद है, बिहार का कुल वन क्षेत्र कितना प्रतिशत है? बिहार का कुल वन क्षेत्र कितना प्रतिशत है? तो कितना है? इकसठ लाख, सॉरी, छह लाख, छह लाख कितना है? छह लाख सोलह हजार चार सौ छियालीस हेक्टेयर। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार कुल भूमि का कितना प्रतिशत है? बिहार जो है कुल भूमि का 6.55% है। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बिहार में कौन सा प्रकार का वन है? बिहार में तो बिहार में पर्णपाती वन है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बिहार की सबसे बड़ी सिंचाई परियोजना कौन सी है? बिहार की सबसे बड़ी सिंचाई परियोजना कौन सी है? तो वो है गंडक परियोजना। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार में सबसे बड़ा भूकंप किस वर्ष आया था? बिहार में सबसे बड़ा भूकंप किस वर्ष आया था? 1928 ईस्वी में। कब आया था? 1928 ईस्वी में। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार में सर्वप्रथम किस बैंक की स्थापना हुई थी? तो बिहार में सर्वप्रथम इलाहाबाद बैंक की स्थापना हुई थी। बिहार में सर्वप्रथम किस बैंक की स्थापना हुई थी? इलाहाबाद बैंक की। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार में पहला दूरदर्शन केंद्र कब स्थापित किया गया था? बिहार में पहला दूरदर्शन केंद्र कब स्थापित हुआ था? तो 1978 में। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, बिहार राज्य में शिक्षा का स्तर कैसा है? तो ना लो है ना हाई है, वहाँ का जो स्तर है वो मीडियम है, मध्यम है। ओके, उसके बाद अगला क्वेश्चन है, बिहार के किस शहर में पहला दूरदर्शन केंद्र स्थापित हुआ था? पहला दूरदर्शन केंद्र मुजफ्फरपुर में स्थापित हुआ था। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बिहार में किसको बिहार शरीफ कहा जाता है? बिहार में किसको बिहार शरीफ कहा जाता है? तो उदतपुरी को, उदतपुरी को बिहार शरीफ बोल, बोला जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, बिहार के किस स्थान पर महा भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी? तो आंसर है बोध गया। ठीक है, इसका आंसर क्या है? बोध गया। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार में अजगैबीनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर है सुल्तानगंज में है। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। कौन सा राज्य बिहार के पूर्वी क्षेत्र में स्थित है? पूर्वी क्षेत्र में है पश्चिम बंगाल। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, बिहार राज्य के उत्तर दिशा में कौन सा देश है? बिहार राज्य के उत्तर दिशा में है नेपाल। ठीक है, एकदम सटा हुआ है। उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बिहार किस समुदाय का धार्मिक केंद्र है? बिहार जैन का भी है, बुद्ध का भी और सिखों का भी धार्मिक केंद्र है। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बिहार में महात्मा गांधी सेतु किस नदी पर बना हुआ है? महात्मा गांधी सेतु पुल जो है किस नदी पर बना हुआ है? तो गंगा नदी पे बना हुआ है। ठीक है, और 98 नंबर क्वेश्चन है, भूपेंद्र नारायण मंडल, भूपेंद्र नारायण मंडल विश्वविद्यालय कहाँ पे स्थित है? तो वह है मधेपुरा में। ठीक है, और 99 नंबर क्वेश्चन है, बिहार, बिहार में जयप्रकाश विश्वविद्यालय कहाँ पे स्थित है? जयप्रकाश नारायण विश्वविद्यालय कहाँ पे स्थित है? तो वह है छपरा में। और आज का हमारा आखिरी क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी खुला विश्वविद्यालय कहाँ पे स्थित है? ठीक है, इंदिरा गांधी खुला विश्वविद्यालय कहाँ पे है? तो वह है पटना में। तो जैसा कि आप लोग देखें कि इसमें मैं टोटल एक एक सौ क्वेश्चन को बताया और ये वन लाइनर क्वेश्चन था, और मैं अब एमसीक्यू क्वेश्चन लेकर के आऊँगा बहुत जल्द। ठीक है, तो धन्यवाद।